नमस्कार दोस्तों कैसे आप सभी लोग मिर नाम है विशाल परिहार अरुल सर पुनी सर भी आप जुड़ रहे हैं साथ में टीम, EVP करती है आपका स्वागत 2021 स्टार्ट होने को है कितना अच्छा रहेगा कि हम 2021 की जो भी प्लानिंग है वो हम पहले से ही करके चले वो सारे स्टूडेंट जिनका आप ग्रेजुएशन फाइनल येर होने वाला है या फिर जो फाइनल येर में आ रहे हैं और उन्होंने एक सपना देखा हुआ है कि 2021 में किसी भी बैंक में अगर नौकरी निकलती है तो वो नौकरी मेरे नाम होनी चाहिए तो उसकी प्लानिंग सारी चीज़ अगर पहले से हो तो बहुत अच्छी चीज़ होगी और हम लोग इसी चीज़ को शिरुवात करने की पहल कर रहे है आरुन सर, पुनीच सर, विशाल सर यानी टीम एविप आपको बताएगी किस तरीके से हमारी प्लानिंग है और उस प्लानिंग में आप जुड़कर अपने सपने को पूरा करेंगे पूरी प्रॉपर प्लानिंग के साथ हम लोग यहां मौझूद है तो मैं आपको पुनीच सर के पास ले चलूँगा है न डिरेक्ली पुनीच सर आपको बताएगे रीजनिंग में वो कैसे कैसे पढ़ाने वाले कब से स्टार्ट करके कब क्या everything तो सबको जब भी रीजनिग में पुनीच सर बताएगे फिर अरुन सर आएगे एंगे एंड फिर मैं आपको बताऊंगा तो सारी के सारी प्लानिंग बड़े ध्यान से देखना दोस्तों और उससे पहले एक बार सेशन को जड़ा शेर मार दो आपके पुनीच सर आपके चहेते सबसे बड़ी आशांदार तरीके सापके सामने मौजूद होने वाले हैं तो पुनीच सर के पार तो वन्स अगें ए वेरी स्पेशल गूड इवनिंग टौ अलव फिर से बैंकर स्विंब और एक बार फिर से टीम एविपी एक नए जोश के साथ एक नई एनरजी के साथ आपके सामने मौजूद है तो जैसे कि विशाल सर ने भी बढ़ाया कि नया साल शुरू होने वाला है और बच्चे बहुत एकसाइड़ हैं बहुत सार एक्जाम भी लगे हुएं बहुत सार एक्जाम लाइन पे आपके तो काफी जो नए बच्चे हैं बहुत ही क्यूरियस हैं कि सर्फ 2021 शुरू होने ज़रूरी है, तो सबसे पहले मैं आपको यही बताने वाला हूँ, कि मैं आपके लिए reasoning में कैसे आपको मट करने वाला हूँ, और कैसे आपका basic concept strong करने वाला हूँ, तो सबसे पहले मैं आपको यहां clear कर देता हूँ कि एक batch जो अभी आपको हम लोग ने बताया था फॉर्थ ऑफ जैन से शुरू हो रहा था जो बेसिक बैस्ट बेसिक बैच पॉंटिन्यू जैसा कि आपने आपको बताया गया था चार जनवरी से बेसिक बैच स्टार्ट होने वाला है या जैसे कि ए टू जैड बैच भी हमने इसका नाम बताया था आपको तो ये चार जनवरी नेक्स टेर स्टार्ट होगा लेकिन इसके लिए स्ट्रेटेजी इसकी प्लानिंग इसको किस तरीके से हम लोग एक्जिक्यूट करने वाले हैं उन सब के बारे में डिटेरिंग में इन्फॉर्मिशन आपको 29 ऑफ जैन से ही हम लोग स्टार्ट कर देंगे मतला इसकी फॉर्स क्लास सबसे बड़ा रीजन इसकी फॉर्स क्ला फीस जादा पे करनी पड़े आपकी 31st of December को फीस बढ़ जाएगी और यह definitely है कि यह फीस बढ़ जाएगी आपकी तो आप 29th को हई अगर बैच स्टार्ट करेंगे तो आपकी सारे के सारे बच्चे जो पहले दिनी आएंगे उन सब को कहीं न कहीं पेमेंट इतनी जादा नही करनी पड़ेगी तो बाद में आने वाले को करने पड़ेगी तो हमने का क्यों ना चार जनवरी को ना स्टार्ट करके हम 29th of December से इसको स्टार्ट कर दें जिससे बच्चों का भी बेनेफिट हो पाए और उनको एक तरीके से हम कहें कि क्रिस्मस गिफ्ट मिल जाए तो जितने में आपको हर टॉपिक का बिल्कुल जो बेस होता है ना जीरो से स्टार्ट करूँगा क्योंकि 2021 आपका सपना है तो हमारे पास टाइम है हम लोग हर चीज़ को डाप में पढ़ेंगे उनके ओपर एक्ससाइस करेंगे और हर टॉपिक को डिटेल में पढ़ने वाले हम लोग साती साथ अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो 4 December से 4th of January से मेंस का बैच आ रहा है और इसकी टाइमिंग है 8-9. 8-9 PM. जो Pre का बहच है, जिसको अभी मैं बतारा था, उसकी TIME है, 7-8 PM. तो ये इवनिंग में अगर आप Pre कीतैरी करने जाते हैं तो Pre कीतैरी कीजिए. अगर आपकी Pre कीतैरी हो चुकी, आप काफि 불 में से Team LP के सब्साद हुए हैं, झाल झाल सर सही है बाडी बल चली नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है बैंकर्स वेपर जैसे की देखिए बाच चल रही थी की 2021 की प्लानिंग तो हम हमेशा एक बात को कहते हैं कि देखिए सार दर साल निकलते जा रहे हैं हमें हर दिन ये अपने आप से पूछना चीए कि साल निकल रहा है साल के साथ साथ हमारा दिन भी निकल रहा है हमारी उम्र भी निकल रही है एक सही उम्र जो है वो यही है आपकी मैं कल भी बच्चों से यही क्या रहा था कि हम लोग इस बात पर विचार ही नहीं करते हम लोग साल और महीनों पर ही बात करते है अगर हम थोड़ा दिनों पर भी ध्यान देने लगें कि आर सुबह शाम हो जाती है और हमने उस पूरे दिन में क्या सीखा तो हमें पता चलेगा कि यह हमने तो जो हमारा लक्षी है जो हमारा गोल है उसके कंपेरिजन में आज की महनत हमने थोड़ी सी कम करी तो यही बताने का हमारा आप लोगों को प्रयास है कि आप एक सिस्टेमेटिक वेसे हमारे साथ जुड़िए और अपने दो हजार इकिस में बैंकिंग एक्जाम्स जो आपने लक्ष लिया है उसको पूरा कीजिए क्योंकि देखिए 2020 भी आया, 2020 की सुरुवात होने वाली है, 22 भी आएगा, 23 भी आएगा इसतना नमबा ना सोच के अगर आप यह सोचें कि 2021 में जनवरी, फरवरी, मार्ज ये तीन महिने अगर मैं टार्गेट करूँ, इस तीन महिनों में अगर मैं फोकस करके तियारी करूँ, तो मेरा 2021 वाकई में बहुत अच्छा होगा. तो 2021 के लिए प्लाइन क्या किया है, पहले तो मैं बना लेता हूं कि क्या क्या शुरू होने वाला है, देखिए. सातियों जैसे कि बहुत सारे प्री एक्जाम अभी खतम होने वाले तो मेंस एक्जाम स्टार्ट होने वाले तो SBI का मेंस हो गया, IBPS का मेंस हो गया, RRB का तो मेंस के मेरे दो बैच आपको देखने को मिल रहे होंगे, एक DI का मेंस का बैच है मेरा, जिसकी टाइनिंग साड़े छे बजे, ये कूर्स मेरा लाइव आप जाओगे, मेरी प्रोफाइल पर आपको दिख जाएगा, एक मेरा अर्थमेटिक का बैच है, ये भी मेरा रात के काड़ बजे, मैंने क्या किया है, कि मेंस के दो बैच आपके लिए बनाए हैं, दो घंटे, क्योंकि एक घंटे में पॉसिबल नहीं है, आपको सारा मेंस कवर करवा पाना, तो दो घंटे मेंस के बैचे डियाई का और अर्थमेटिक का, ये उन विथ्यारतियों के लिए हैं, जो तयारी कर रहे हैं, ओनली मेंस एक्जाम, जिनके प्री एक्जाम अभी 31 दिसमबर और इवन 6 जनवरी के बाद खतम हो जाएंगे, तो 6 जनवरी को आपका पेपर खतम होगा, ये हम शुरू कर रहे ह चार जनवरी से, ठीक है, तो चार जनवरी से शुरू कर रहे हैं, किसले शुरू कर रहे हैं चार जनवरी से, दो दिन का जो आपको बीच में मारजन मिलेगा, वो आप रिकॉर्डिंग देखके कवर कर लेगे, ठीक है, तो ये हो गया मेंस का हमने खतम कर दिया, अब बात कर जो फ्रेशर केंडिडेट हैं, जिनका फाइनल लियर इस बार जो भी ग्राजवेशन में आए हैं, जिनको बैंकिंग में जाना है और एक बेसिक से हमारे साथ तैयारी करनी है, तो मैट्स में मैंने क्या डिजाइन किया है, आपके लिए एक बैच डिजाइन किया है, जिसका न कि शुरू हो रहा है, बट 29 जनवरी को इसमें पहली क्लास भी है, बेसिक टू हाई है, मतलब पूरा बैचे, 39 जनवरी से लेकर 11 अपरेल तक ये बैच चलेगा, 11 अपरेल तक, मतलब बच्चे आप देख सकते हो, पूरा पूरा जनवरी, पूरा फरवरी, पूरा मार्च और अपरेल भी 11 तक जा रहा है, तीन महीने का है, इसी बैच में कम्पलीट आपको डियाई मिलेगा, कम्पलीट अर्थमेटिक मिलेगा, इसी में आपको PDF के साथ नोट्स मिलेंगे, वैदिक मैट्स आपको सिखाई जाएगी, ताकि आप अपनी क्यालकुलेशन की स्पीड को ब रिकॉर्डिंग देख सकते हैं, तो कोशिश की जा रही है कि एक प्रॉपर मैंच है, तीन महीने की अगर मैं बात कहूं, तो तीन महीने जैसा कि मैंने आप से कहा, कि सातियों जन्वरी, फरवरी और मार्च, ये तीन महीने हैं, ये तीन महीने आप 5 पीम टू 6 पीम एक एक अगर रोज तैयारी करते हैं, तो मुझे अकीन है कि इसके बाद एक्जाम आएगा, बेटा, SBI क्लर्क, तो जैसी SBI क्लर्क आ जाएगा, आपको बहुत फाइदा मिलेगा ये बेसिक बैच करने का तीन महीने, तो चलिए तीन महीने, इसका 29 तारिक को काउंसलिंग सेशन है, 29 दिसंबर को इसका काउंसलिंग सेशन है, काउंसलिंग सेशन में बेसिकली क्या होगा, कि आपको बताया जाएगा, आगे का 2021 का प्लैन क्या है, कौन-कौन सी अपकमिंग वेकेंसी हो सकती है, कौन-कौन सी वेकेंसी आप भर सकते हैं 2021 में, तो ये पूरा का पूरा प्लैन ह दिखा देता हूं और आप लोगों को समझ में आगे होगा बेसिक टू हाई बैचे कंप्लीट कोर से बिलकुल इसमें कुछ भी ऐसा नहीं जो कवर नहीं होगा सब कुछ कवर होगा बेसिक से लेकर हाई लेवल तो मेरी तरफ से विशाल सर इतना ही ओवर टी यू और कोई सवा आपर बता दिया बड़े अच्छे से किस तरीके से वह मैट्स पढ़ाएंगी किस तरीके से रेजनिक पढ़ाएंगी मैंने आप लोग एक कॉमेंट भी देख रहा हूं तो हलका था कन्फूजन हो रहा है 29 दिसंबर ना एक्जैक्ली 29 दिसंबर मैं आपको यहापर लिखकर का था देता हो तो ताकिकिस बिल्कों एकम दूर हो जाए तो अब ही जो क्लास हम लोगों करता चार जन्वरी से बस उड़ी हो lifloor है ये batch basic to high यही तो हम बात कर रहें इसी की ही class अब चार से ना होगा एक और additional session हमने add करवा दिया है तो वो additional session 29 तारीक को है basic to high यह जो batch था इसी का ही additional एक session और है जो की 29 तारीक को है अब 29 तारीक को क्यों किया गया है मैं ये भी बता देता हूँ 29 दिसंबर 2020 हम क्या करेंगे 29 तारीक को counseling session है ये counseling session में मैं क्या बता हूँगा मैं का मतलब हम तीनों की जो classes है तीनों के timing के साथ मैं हम लोग बताएंगे क्या आप में से बहुत से बच्चे होंगे जो ऐसे होंगे जन्होंने graduation ना final year में अभी होंगे इस साल final year में बहुत से ऐस student होंगे जिनका final year 2021 में होगा समझ रहे हो यानि final year में एक अंतर आएगा आप में से बहुत से student होगे जिनका background ना commerce होगा जिनका background math होगा जिनका background arts होगा तो definitely आप जब हर एक background के student होगे तो कहीं न कहीं आपके दिमाग में बहुत बड़े confusion होगे कि सर मुझे maths नहीं आता आप अरुन सर से पूछेंगे सर आपको आपकी category के साब से आपको बताएंगी कि आपको मैनद कैसे कैसे क्या क्या करने है आपके पास एक perfect planning होगी जब आप यहाँ पर आओगे अपने हैसाब से choose कर पाओगे कि किस category के आप student हो और किस category की student को कैसी तियारी करनी चीए 2021 में आपके पास कैसी कैसी opportunities आएंगी तो वो सारी की ऑपर्चुनिटी आपको यहीं पता चलेंगे अब ही मैं आपको बताता हूं January में क्या हो जाएगा आयई वी Ibps का calendar release होगा अब जब ibss का calendar release होता है तो इस calendar में बताया जाता है कि kub कभ काब कैसे कैसे का से होंगे एक्जाibl कौन कौन से होते हैं मैं बता दूं आपको उसमें सीधे तोर पता एक्जाम हुते हैं जो बता दी जाते हैं आइबी स सबस्कते हों इस थ्पिएश्ट आपको मिलेगा समझगे मुझे बोले जी सर समझ चुके हैं तो जैसे आपको यहाँ पर दोस्तों reasoning में पुनीच सर ने और maths में अरुन सर ने बताया है same as दोस्तों English का भी है जैसे English भी basic to high है इसका time है दो बजे इसकी भी पहली class कब होगी 29 तारीक को 29th of December पहली class 29th of December जैसे चल रहे है वो चलेगे तो पहली class सबको join करने है according to your need आपको preparation करने है हर एक student की need अलग है हर एक student का background अलग है तो अपने हिसाब से आपको वहाँ देखना है वो हम लोग आपको बताएंगे आप मुझे हमें बताना की कैसे कैसे आपको त्यारी करने है तो ये आपने द्यान रखना है English का time 2 बजे है बाकि ये तो देखो दोस्तो mains का time है mains की आपकी वो बच्चे जन्होंने अभी clerk prelims दिया है SBI का PO prelims वो देखर आएंगे ये उनकी लिए तो उनकी तो timing ग्यारा बजे और बारा बजे है ना ग्यारा बजे बारा बजे ग्यारा बजे objective English पढ़ रहे होंगे बारा बजे descriptive English पढ़ रहे होंगे descriptive English आपको मालूम है SBI PO mains और IBPS PO mains में होती है बाकि सब में जैसे IBPS का SO हो या फिर clerk हो clerical को exam हो वहां descriptive नहीं आती तो ये अपने पास systematic पुरा का पुरा तरीका है और दूसरी बात आप admission लेना न दोस्तों इसलिए आप admission पहले ही ले लेना क्योंकि 31 तारीक से fees बढ़ रहे है जो की information अभी पुनी सरने और अरूसरने आपको दी है ये information दोस्तों ध्यान रखना जैसे कि यहाँ पर है ये fees बढ़ रही है फ्रम 31st of December से ये fees बढ़ रही है तो ये fees इससे पहले की बढ़ जाए अगर आपने planning की हुई है जादा fees किसको देना पसंद है किसी को नहीं डेफिनिटली new year है नए जो price होगे तो वह revise होगे और वह हो रहें अगर तो बेटर एह है पहले admission लेना 1 year subscription लेना दोस्तों classes कैसे लेंगे ये मैं आपको बताता हूं 1 year subscription कैसे लेंगे मैं ये आपको बताता हूं देखो Dra यहाँ से आ चलते हैं आप क्या करेंगे subscription लेने के लिए इस app को download करेंगे unacademy learning app classes सारी यहां पर ही होती है unacademy platform पर दो तरीके से classes ले सकते हो number one unacademy learning app download करोगे आप install करोगे install होगे install करने के बाद दोस्तों आप अपना goal select करेंगे आपको goal है bank exam आप यहां पर choose करेंगे bank जैसे UPSC CAC लिखाए SSC exams लिखाए फिर उसके नीचे bank exams लिखाओगा आपको bank exams चूज करना है जैसे आप bank exams चूज करोगे get subscription वाला page आजाएगा जहाँ पर आपके सामने subscription में लिखाओगा 6 months 12 months 24 months आप न 12 months subscription पर चूज करना और यह अभी पुरानी भी है 12 months subscription चूज करना जिसकी फी 6000 रुपीज वाँ पर दिख रही होगी तो यही 6000 फी जो दिख रही है आपको यहाँ पर देखना है इस पर टैप करना है और जो यह चोटा से लिखा हो है यहाँ पर कोड लगाना है कोड दोस्तों टीम एवीप का है एवीप 10 आपको यह कोड लिखकर टैप करना है अपलाई पर आपने एवीप 10 लिखा अपलाई करेंगे तो वही जो 6000 रुपे न दोस्तों 10 परशंट और आपकी क्या हो जाएगी 54 रुपे हो जाएगी 54 रुपे जैसी फी हो जाएगी फिर आप इसे पेमेंट कर देना तरीके कोई भी है है debit credit card EMI का भी option है no cost EMI आप उससे पे कर सकते हो 54 रुपे फी है and it is for all subjects किसी भी सब्जेक्ट में आप क्योई भी वीडियो देख सकते हो कितनी भी बार देख सकते हो कोई limitation ही complete one year subscription है आपको हर तरीकी की तियारी करना की मिलेगी प्रलेम्स हो मेंस हो descriptive हो interview हो हर तरीकी का suggestion हो everything you will get to know तो यह अभी है फिलाल मैं आपको ना एक बार दिखा देता हूं उस फी के बारे में और आपको दिखा देता हूं वेबसाइट पे चलते हैं थोड़ा वेबसाइट पे भी आपको आइडिया मिल जाएगा देखो है ना है देखो आप लिखेंगे यह अनक्याडमी डॉट कॉम आपने ओपन किया चीक है यह बैंक एक्जाम ऑलड़ी मैंने चूज किया हुआ है यह सब्सक्रिप्शन करोगे आप यह दिख रहा है आपको सब्सक्रिप्शन प्राइज़ विल बी इंक्रीज्ड सून सब्सक कितनी भी हो शकती यह मुझे नहीं मालूम है इससे पहले आप ले लेना सब्सक्रिप्शन अगर आपने प्लान किया हुआ है यह दो मेने बाद अगर आप करते हैं बेटर है कि दो मेने पहले से स्टार्ट कर लो यह प्रपरेशन है 29 तारीकों क्लास होगी पहली क्लास मेरी ह बजे उसके बाद क्लास अरुन सर के होगी शाम पांच बजे उसके बाद क्लास पुनी सर के होगी शाम साथ बजे यह क्लास है और इन क्लास को आपको देखना है अपनी काउंसलिंग करो कैसे कैसे कर कि आपको पढ़ना है आगे उससे साब से प्लानिंग करना अब आपके सा पहले से होती है जब notification आजाता है तब तो बस अब दोड़ना होता है बर जब notification आएगा और तब तयारी करेंगे दोड़ने के लिए वक्त ही नहीं मिलेगा तो वह नहीं कभी situation आने देनी है पहले से दिमाग में रखा हमने प्लान किया हुआ है प्लान के साथ हम आगे बढ़ेंगे ठीक है वाकि मेरी शुब कामना है दोस्तों आप सभी के साथ में कैसे इसका सब्सक्रिप्शन लेना मैंने ये भी बता दिया है साथ के साथ तो स्कोर्ड को जरूर लगाना आपका डेटा भी हमारे पास होगा वाक्सेप गुरूप पर आपको एड कर लेंगे क्लास के सभी स्टूडेंट होंगे तो ये सारी के सारे बेनिफिट वहाँ पर मिलते रहते हैं खतम गरते हैं दोस्तों बाकी कोई दिक्कात हो तो कॉमेंट वाक्स में जरूर जरूर बताना बाई बाई टेक केयर लवी ओल जै हें जै भारत